और चलिए इस वक्त बड़ी अपडेट आप तक पहुंचाते हैं आपको बता दे कि अलिगर्ड के अंदर गेहूं की फसल में भिशनाग लग गई है शौर्ट सर्किट से ये भिशनाग लगी है आग लगने से आपको बता दे कि लाखो रुपे का नुकसान यहाँ पर फसल जलने से हुआ करीब 20 बिखा फसल जलकर यहाँ पर राक हो गई मौके पर दमकल कर्मी पहुंचे आग पर काबू पाया गया थाना चंडोश शेतर के गाउं बजहरा की एगटना बताई जा रही है जहाँ पर आपको बता दे कि गहुं की फसल में आग लगने की एगटना सामने आई है अलिगर के अंदर और इसी के साथ लगभग 20 बिखे की जो फसल थी गहुं की वो यहाँ पर पूरी तरह से चल कर राक हो गई है कारण यहाँ पर शोट सर्किट बताया जा रहा है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि सरस से यहाँ पर भयावे नुकसान भी कहीं न कहीं उठाना पड़ेगा जिस किसान की फसल का यह नुकसान हुआ है साथ यह आपको बता दे कि शोट सर्किट बचले के तारों में हुआ दिस वज़े से आग लखने की घटना हुई है पूरी तरह से यहाँ पर यह नुकसान मौके पर दमकल करमी पहुँचे हैं आग बुचाने का कारे किया गया है अलिगर्ड उत्रप्रदेश के अंदर आपको बता दे यह गेहु की फसल को लेकर यह जो तमाम चीज़े हैं वो सामने आई जहाँ पर आपको बता दे कि विशन आग लखने की घटना यह हुई है पूरी तरह से गेहु की फसल पकर तयार इस समय है जहाँ पर शोड सरक्रिट की वज़स से आग लखने की एक घटना हुई अलिकर्ड उत्रफदेश के अंदर मौके पर दबकर कर्वी मौजूद है और इसी के साथ वहाँ पर आगपर काबू भी पागया है लेकिन लगबग 20 बिखा बता जा रहा है कि यहु की जो फसल है वो पूरी तरह से चल कर राक हो गई है